कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
आप सभी का आज की इस कक्षा में स्वागत है। पिछली कक्षा में हम भोजन के महत्व को समझ रहे थे, पोषण क्या होता है, कौन-कौन से पोषक तत्व होते हैं और कौन-कौन से भोजन होते हैं जो विभिन्न राज्यों में खाए जाते हैं। ये सारी चीज़ों को हम देख चुके थे। चूँकि हमने ये देखा कि भोजन हमारे जीवन के लिए, उस ऊर्जा के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है, किंतु जो भोजन होता है उससे हमें डायरेक्ट ऊर्जा नहीं मिलती है, बल्कि जो भोजन होता है वो जटिल अणुओं के रूप में होता है और उसे कई सरल अणुओं में तोड़ा जाता है और यही जो सरल अणु होते हैं वो हमें एनर्जी देते हैं। पर ये सरल अणु में बदलते कैसे हैं? तो सरल अणु में बदलने के लिए एक सिस्टम होता है, एक तंत्र होता है जिसे हम पाचन तंत्र कहते हैं। समझेंगे आज की कक्षा में कि पाचन तंत्र क्या होता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये क्या है, ये हमारा बॉडी है और यहाँ से लेकर आप ये पूरा सिस्टम देख रहे हैं ना, यहीं से क्या होता है, भोजन ग्रहण करने से लेकर उसके पाचन से लेकर उसके अवशोषण ले-, से लेकर जितनी भी प्रोसेस होती है, अंत में जो हमारा भोजन क्या होता है बाहर एक एनर्जी के रूप में देता है, साथ ही जो बाहर हो जाता है जिसे हम क्या कहते हैं, बहिष्करण की विधि कहते हैं। तो अंतर्ग्रहण से लेकर हम बहिष्करण की जो विधि पढ़ते हैं वो हमारे भोजन पाचन की एक प्रक्रिया होती है। तभी तो जो भोजन का अणु होता है जो जटिल में होता है वो हमें सरल अणुओं में देता है। समझने का प्रयास करेंगे कि पाचन तंत्र क्या होता है। सबसे पहले पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव सिस्टम की हम बात करें तो भोजन के जटिल अणुओं, जटिल अणुओं मीन्स कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल जो होते हैं उनको सरल अणुओं, सिंपल मॉलिक्यूल्स में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को भोजन का पाचन कहते हैं या भोजन का पाचन कहलाता है। अगर आपसे पूछे कि भोजन का पाचन किसे कहते हैं तो याद रखिएगा भोजन का पाचन जो होता है उसमें क्या होता है, जटिल अणुओं से जटिल अणुओं से सरल अणुओं का बदलना, क्योंकि भोजन क्या होता है, जटिल रूपों में होता है, तो हम, हमें क्या होता है, जटिल अणुओं से तो डायरेक्ट एनर्जी नहीं मिल जाता है और हमारी कोशिका इन जटिल अणुओं को एक्सेप्ट नहीं कर पाती है, इसीलिए इनका बहुत ज्यादा बारीक बारीक क्या होता है, सरल अणुओं में परिवर्तन होता है, या हम कह सकते हैं सिंपल कॉम्प्लेक्स में ये क्या होते हैं, चेंज होते हैं या परिवर्तित होते हैं। तो अगर बात की जाए पाचन तंत्र की या डाइजेस्टिव सिस्टम की डेफिनेशन की, तो याद रखिएगा जटिल अणुओं का सरल अणुओं में बदलना या कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स का सिंपल मॉलिक्यूल्स में चेंज होने की जो प्रोसेस होती है, प्रक्रिया होती है, उसे हम क्या कहते हैं, पाचन तंत्र कहते हैं। अब देखिए, जैसे आप कोई भोजन, जैसे आप अन्न ग्रहण कर रहे हैं, उसके दाने क्या होते हैं, बहुत बड़े-बड़े होते हैं। तो क्या हमारा जो बॉडी का, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो हमारी बॉडी है वो कोशिका से मिलकर बनी हुई है, ये सभी आप जानते हैं, और हमारा कोशिका डायरेक्ट उसे ग्रहण नहीं कर सकता है, डायरेक्ट एक्सेप्ट नहीं कर सकता है। मनुष्य का शरीर विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बना होता है और कार्य करने के लिए इन कोशिकाओं को ऊर्जा की आवश्यकता होती है या इन्हें एनर्जी चाहिए होती है, और ये ऊर्जा इन्हें भोजन से ही प्राप्त होता है। किंतु भोजन के अणु जटिल होते हैं और कोशिका को सरल अणुओं से ऊर्जा मिलती है, इसलिए भोजन का पाचन जरूरी है। तो यहाँ पर हमने क्या समझा, हमने देखा सबसे पहले कि पाचन तंत्र क्या है। अगर हम पाचन तंत्र के उपयोग की बात करें तो हम क्या करते हैं, हम सभी जानते हैं कि भोजन बहुत ज़्यादा जरूरी है हमारे शरीर के लिए, क्योंकि भोजन से हमें क्या मिलती है, ऊर्जा मिलती है। साथ ही भोजन में कई सारे पोषक तत्व होते हैं जिसे संतुलित मात्रा में लेना जरूरी होता है, और ये हम संतुलित आहार की कक्षा में देख चुके थे। लेकिन आज जो कक्षा देख रहे हैं हम पाचन तंत्र, हमने समझा कि हम जो संतुलित मात्रा में जो आहार ले रहे हैं, जो भोजन ग्रहण कर रहे हैं, उसका पाचन भी बहुत जरूरी है, क्योंकि जो हमारा भोजन होता है वो क्या होता है, बड़े अणुओं में होते हैं, और बड़े अणुओं में होता है उसका सरल अणुओं में टूटना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, क्योंकि हमारा जो बॉडी का स्ट्रक्चर होता है वो सेल्स से मिलकर बना होता है, छोटे-छोटे जो कोशिका होती है उनसे मिलकर बना होता है। तो अब ये क्या करेंगे, जटिल अणुओं को तो एक्सेप्ट नहीं कर सकते, इसलिए सरल अणुओं में क्या होंगे, टूटेंगे। तो यहाँ पर हमने इतनी बातें देखी। आगे बढ़ेंगे, भोजन के प्रमुख पोषक जो है वो निम्न प्रकार से हैं जो हमें ऊर्जा प्राप्त करते हैं। कौन-कौन से हैं आपके, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन। इसके साथ ही आपके क्या है, इसके साथ ही आपका है मिनरल्स, विटामिन और जल। मतलब छह प्रकार के मुख्य रूप से पोषक तत्व देखे जाते हैं। कौन-कौन से, तो हमने देखा सबसे पहले आपका ये प्रोटीन, फिर अगर इमेज के थ्रू देखें तो वसा जिसे हम फैट कहते हैं, और ये कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन, साथ में आपका हमने देखा खनिज, जल और विटामिन।
अगर हम इन तीनों की बात करें, ध्यान दीजिएगा कि हमारा जो पाचन तंत्र होता है वो क्या करता है, मुख्य रूप से इन तीनों का ही पाचन करता है, कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन का। लेकिन आपके जो ये तीन तत्व है, कौन-कौन से, आपके विटामिन, खनिज लवण और जल, इसे डायरेक्ट वो क्या कर लेता है, अवशोषित कर लेता है, इसे पाचन की आवश्यकता नहीं होती। मुख्य रूप से कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का ही क्या होता है, पाचन होता है। चलिए कार्बोहाइड्रेट की हम बात करें तो कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, जटिल अणुओं के रूप में होता है। किसके रूप में होता है, जटिल अणुओं के रूप में होता है। जब ये सरल अणु में टूटता है तो ये किस रूप में मिलता है हमें, तो ये हमें ग्लूकोज के रूप में एनर्जी देता है। ये तो हो गई किसकी बात, ये हो गई हमारे कार्बोहाइड्रेट की बात। दूसरा हम बात करें तो प्रोटीन भी क्या है, एक जटिल अणु के रूप में होता है। जब ये सरल अणु में बदलता है, सिंपल कॉम्प्लेक्स में चेंज होता है, तो ये अमीनो अम्ल या अमीनो एसिड में चेंज हो जाता है। पिछली कक्षा में हम अमीनो अम्ल और क्या पढ़े थे, अमीनो अम्ल के साथ हम, अ, क्षार भी देखे थे, तो ये इंपॉर्टेंट है, इनको भी देखते चलेंगे। दूसरा है आपका वसा। वसा जो होता है, फैट होता है, वो हमें वसी अम्ल के रूप में क्या मिलता है, मिलता है, ठीक है, वसी अम्ल के रूप में एक्सेप्ट किया जाता है। तो याद रखिएगा, चाहे आपका कार्बोहाइड्रेट हो, प्रोटीन हो और वसा हो, तो ये क्या होते हैं, जटिल अणु रूप में होते हैं और ये हमें सरल अणुओं के रूप में मिलते हैं। कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो हमें ग्लूकोज के रूप में एनर्जी देता है, जो हमारा वसा होता है वो वसी अम्ल के रूप में एनर्जी देता है, और जो हमारा, अ, प्रोटीन होता है वो किस रूप में देता है, तो ये आपका अमीनो अम्ल के रूप में हमें ऊर्जा देता है। इस चीज को ध्यान रखेंगे। प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट, यहाँ पर पॉइंट को नोट करते चलेंगे। प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट वसा के अणु जटिल होते हैं, इसीलिए पाचन क्रिया द्वारा सरल अणुओं में इन्हें तोड़ा जाता है, फिर इसे अवशोषित किया जाता है और हमारा पाचन तंत्र मुख्य रूप से तीन पोषक तत्वों का ही पाचन करता है। क्यों? क्योंकि ये जटिल अणुओं के रूप में होते हैं। अब हम बात करें तो किसका, अगर हम बात करें ये क्या है आपका, जल है, वाटर है, ये आपका क्या है, ये हमने देखा कि आपके खनिज हैं, मिनरल्स हैं, ठीक है, जिन्हें हम ग्रहण करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितने सारे खनिज हैं, आप इमेज के थ्रू देख सकते हैं। इनकी हम ये इनकी जो जरूरत होती है ना हमारे बॉडी में, बहुत ज्यादा सूक्ष्म मात्रा में होती है, पर इतना हम कह सकते हैं इनके बिना हम रह भी नहीं सकते। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा खाओगे तो ठीक रहेगा, नहीं, इनकी मात्रा भले आपको कम में हो लेकिन आपको इनकी जरूरत होगी, आपको इनको लेना ही होगा। और आपका विटामिन, तो इनका क्या होता है, जो पाचन तंत्र होता है इनका डायरेक्ट क्या कर लेता है, अवशोषण कर लेता है।
विटामिन, खनिज लवण, जल, वाटर को हमारा पाचन तंत्र अवशोषण कर लेता है, अवशोषित कर लेता है। सामान्य शब्दों में कहा जाए तो इन्हें सरल अणुओं, स्मॉल मॉलिक्यूल्स में नहीं बदला जाता, बल्कि इनका सीधा अवशोषण हो जाता है, क्योंकि इनके मॉलिक्यूल्स जटिल नहीं होते हैं। ऑलरेडी इनके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो सरल होते हैं, इसीलिए इन्हें डायरेक्ट क्या करता है हमारा पाचन तंत्र अवशोषित कर लेता है। तो आपका एक बार सवाल बना हुआ था कि जो हमारा पाचन तंत्र होता है वो किन पोषक तत्वों का पाचन करता है, तो कई बच्चे क्या होते हैं कंफ्यूज हो जाते हैं, वो विटामिन में भी क्या करते हैं टिक कर देते हैं। तो याद रखिएगा प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा का क्या करता है पाचन होता है, जबकि आपका मिनरल्स हो गया, विटामिन्स हो गया और वाटर हो गया, इनको पाचन तंत्र क्या करता है डायरेक्ट अवशोषित कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। तो ये तीन ऐसे हैं जिनका एब्जॉर्बेशन हो जाता है। चलिए पाचन तंत्र की अगर हम प्रक्रिया की बात करें, इसके प्रोसेस की बात करें, तो भोजन के पाचन की प्रक्रिया संपूर्ण रूप से पांच रूपों में होती है। याद रखिएगा ये जो प्रोसेस होता है भोजन के पाचन का, ये पांच रूपों में होता है। कौन कौन सा? तो आपके भोजन को मुंह में ग्रहण करने से लेकर आप जो क्या करते हैं उसको मल द्वारा बाहर करते हैं, वो एक प्रक्रिया होती है पाचन तंत्र की। तो ये पांच रूपों में होती है। देखेंगे सबसे पहला जो होता है अंतर्ग्रहण, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम इंजेक्शन कहते हैं। अब देखिए ये बच्चा क्या, सबसे पहले हम भोजन को क्या करते हैं, मुंह में ग्रहण करते हैं। यहाँ पर भी आप देखिए इस इमेज के थ्रू कि आप ऐसे करके आप इसे ग्रहण करते हैं, और ये क्या है आपका आहार नाल है। आहार नाल जो होता है वो भोजन को क्या करता है, अंदर ले जाता है। आपका जो क्वेश्चन पाचन तंत्र से बनेगा यही बेसिक बनेगा, बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं बनेगा, क्योंकि फिर वो क्या हो जाएगा आपके बायोलॉजी का पोर्शन हो जाएगा। अंतर्ग्रहण की हम बात करें, अगर हम इंजेक्शन की बात करें तो भोजन पाचन की क्रिया का पहला चरण है। याद रखिएगा ये क्या है आपके भोजन की जो प्रक्रिया, पाचन की जो प्रक्रिया होती है उसका ये पहला प्रोसेस है, जिसके माध्यम से भोजन और पेय पदार्थों को मुख के द्वारा शरीर में लाया जाता है। यह प्रक्रिया मुख गुहिका, जीभ और दांत के द्वारा होती है। दंत भोज्य पदार्थों को काटने, चीरने, पीसने और चबाने का काम करता है। पहले हम ऐसा तो नहीं हम भोजन को खाते हैं और सीधा आहार नाल में हमारा चला जाता है। हम भोजन को खाते हैं, प्रॉपर आप देखते हैं कि उसे आप चबाते हैं, ठीक है, और जीभ में भी क्या होती है आपकी, आप लार आता है तो वो क्या करता है, जिसे हम सलाइवा बोलते हैं, ये क्या करता है, चिकना बनाता है, ठीक है, भोजन को, जिसके कारण कोई प्रॉब्लम नहीं होता। तो आप भोजन को क्या करते हैं, ग्रहण करते हैं, फिर आप उसे चबाते हैं, चीरते हैं, पीसते हैं, किसके माध्यम से, दांत और दांत के माध्यम से, ठीक है। काटना, चीरना, पीसना और चबाने का काम कौन करता है आपका, ये दांत करता है। तो याद रखना है दांत और जीभ का बहुत बड़ा भूमिका होता है आपके अंतर्ग्रहण की प्रक्रिया में। अगर दांत और जीभ नहीं होंगे तो अंतर्ग्रहण की जो प्रक्रिया है उस पर क्या होगा, प्रभाव पड़ेगा।
अगला है, दूसरा क्या है आपका प्रोसेस, दूसरा है पाचन। अब क्या किए, यहां से आपने भोजन को ग्रहण किया, यहां से आप क्या किए, भोजन को ग्रहण करते हुए, भोजन को ग्रहण करते हुए आहार नाल में आया। अब पाचन की प्रक्रिया शुरू होगी। इसका कार्य भोजन को छोटे-छोटे कणों में तोड़कर पाचन करना है। इस क्रिया में भोजन छोटे-छोटे कणों में टूटता है। पाचन क्रिया मुख से प्रारंभ होकर अमाशय और छोटी आंत तक में होती है। याद रखिएगा, अमाशय, अ, अमाशय बोल रही हूँ, जो पाचन की प्रक्रिया होती है वहां से सवाल पूछता है कि पाचन की प्रक्रिया मुख्य रूप से कहाँ होती है, तो याद रखिएगा आपके अमाशय और छोटी आंत में। और भी पूछे तो छोटी आंत में, अमाशय में भोजन का पाचन शीघ्रता से होता है। अवशोषण, फिर तीसरा प्रोसेस क्या है आपका अवशोषण का, जिसे हम एब्सॉर्बेशन कहते हैं, ठीक है। इस प्रक्रिया में क्या होता है, इस क्रिया में भोजन में पाए जाने वाले उपयोगी पदार्थों का शरीर द्वारा अवशोषण होता है। ये प्रक्रिया आंत में होती है। जो आप पढ़ते हैं ना, छोटी आंत बड़ी आंत, आंत दो प्रकार के आप देखते हैं, एक छोटी आंत और एक बड़ी आंत। छोटी आंत में कार्बोहाइड्रेट, वसा व प्रोटीन तथा बड़ी आंत में जल व खनिज लवण का अवशोषण होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पर, आप देख लीजिए, यहीं से आपको सवाल देखने को मिल जाएगा। अगर आपसे पूछे कि, अ, छोटी आंत में क्या होता है, तो छोटी आंत में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का क्या होता है, छोटी आंत में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा का पाचन होता है। लेकिन बड़ी आंत में क्या होता है, बड़ी आंत में आपके जो विटामिन्स होते हैं, वाटर होता है, मिनरल्स होता है, उसका अवशोषण होता है। तो ये क्या है, इनका कार्य है। अब यहाँ पास देखेंगे इमेज में, ये क्या है आपका, ये वाला हिस्सा क्या है, ग्रास नली है, ठीक है। ये आपका हिस्सा अमाशय है। मेन जो है ये आपको ये दिख रहा है ना, यहाँ पास क्या हो रहा है, आपके कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा का क्या हो रहा है, प्रोटीन का, वसा का पाचन हो रहा है। और बड़ी आंत में क्या कर लिया जा रहा है, बड़ी आंत में आपकी जो विटामिन्स है, मिनरल्स है, वाटर है, उनका अवशोषण कर लिया जा रहा है। और यहाँ पास आपको जो गुदा द्वार दिख रहा है, यहाँ पास जब इन सारी प्रक्रिया पूरी हो जाती है, जो वेस्ट होता है वो गुदा द्वार के द्वारा क्या हो जाता है, बाहर हो जाता है, जिसे हम एनस कहते हैं। चलिए स्वांगीकरण की हम बात करें, एसिमिलेशन की बात करें, तो छोटी आंत में पचे हुए भोजन का अवशोषण होने के बाद, ध्यान दीजिएगा, छोटी आंत में पचे हुए भोजन का अवशोषण होने के बाद इसका जीव द्रव्य में विलय तथा रुधिर वाहिकाओं में प्रवेश हो जाता है। अवशोषित पदार्थों का स्थानांतरण रुधिर वाहिकाओं द्वारा शरीर के विभिन्न भागों तक होता है। तभी तो ये क्या करता है, हमें एनर्जी देता है।
इस प्रक्रिया को स्वांगीकरण कहते हैं। ये जो भोजन होते हैं ना, पचे हुए भोजन का जीव द्रव्य में मिल जाना, ठीक है, तो ये सभी प्रक्रिया क्या कहलाती है आपका? स्वांगीकरण कहलाती है। निष्कासन, इस क्रिया में अपचित भोजन मलाशय में जमा होकर गुदा द्वारा मल के रूप में जो वेस्ट होता है ना, ये मल, तो ये क्या होता है, वेस्ट जो होता है, जो जिससे हमें एनर्जी नहीं मिल सकती, तो ये क्या होता है, बाहर हो जाता है। इसे ही हम क्या कहते हैं, निष्कासन की प्रक्रिया या बहिष्करण की विधि कहते हैं। यहाँ पर एक सवाल है, भोजन का पाचन मुख्यतः कहाँ होता है? तो अभी हमने देखा, आप इसका आंसर कमेंट करिएगा। तो ये आपका लिखा है, ठीक है, यहाँ पास आपके भोजन का पाचन होता है, कहाँ पास? छोटी आंत में। चलिए आंसर भी मिल गया। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, खाद्य पदार्थ, भोजन पकाने की विधि, तो हमने ऑलरेडी ये जो भोजन पकाने की तरीके हैं, ये विधि है, ये हम कर चुके थे। तो आलू को हम क्या करते हैं, आलू को हम भूनते हैं, ठीक है, और पापड़ को हम सेकते हैं, चावल को हम उबालते हैं और चना को भी हम भूनते हैं। तो पूरा आंसर क्या हो गया आपका, मैच हो गया। फिर आपका मानव पाचन तंत्र के दो भाग होते हैं। सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर रिवीजन करेंगे। हमने क्या देखा, सबसे पहले हमने समझा कि हम जो भोजन का ग्रहण करते हैं उनका पाचन होना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमें डायरेक्टली उससे एनर्जी नहीं मिलता है। जब वो क्या होते हैं, सरल अणुओं में बदल जाते हैं तो उससे हमारी कोशिका को एनर्जी मिलती है। लेकिन जब वो पाचन होता है तो उसमें कुछ चीजें वेस्टेज भी होती हैं और कुछ उपयोगी भी होती हैं। तो इसका हम क्या करते हैं, जो हम कह सकते हैं डिफरेंस निकालते हैं, वो कैसे निकालते हैं, पाचन प्रक्रिया के द्वारा। सबसे हम पहले हम भोजन को ग्रहण करते हैं, फिर हम जब भोजन को ग्रहण करते हैं इस विधि को हम अंतर्ग्रहण की प्रक्रिया कहते हैं। फिर जो हमारा भोजन होता है उसका पाचन होता है, पाचन जब हो जाता है उसका अवशोषण होता है, फिर हमने आगे की विधि में देखा उसका स्वांगीकरण होता है, फिर जो वेस्टेज होता है वो क्या होता है आपके निष्कासन की विधि के द्वारा बाहर हो जाता है। तो ये प्रक्रिया हमेशा चलती ही रहती है, इसी प्रक्रिया को हम पाचन तंत्र की प्रक्रिया कहते हैं। हमने समझा कि कंप्यूटर में क्या होता है ना, जैसे आपके बहुत सारे पार्ट्स होते हैं जो अलग-अलग कामों को करते हैं, तो वो क्या कहलाता है, एक सिस्टम होता है। तो वैसे ही हमारे शरीर में भोजन को पचाने के लिए बहुत सारे अंग होते हैं जो अपना-अपना कार्य करते हैं, इसीलिए और ये क्या करते हैं, मिलकर एक तंत्र का निर्माण करते हैं जिसे हम पाचन तंत्र कहते हैं। क्लियर हुआ? एक सिस्टम है जिसे हम डाइजेस्टिव सिस्टम कहते हैं। याद रखिएगा, कोई भी काम करने के लिए अलग-अलग, अ, कार्य करने की एक भाग होते हैं या पार्ट्स होते हैं, तो वो एक सिस्टम बनाते हैं। तो वैसे हमारा बॉडी एक सिस्टम बनाता है। और ऐसा नहीं कि सिर्फ हमारे बॉडी में पाचन की प्रक्रिया होती है, सिर्फ पाचन की प्रक्रिया नहीं होती है, श्वसन की प्रक्रिया होती है। तो एक श्वसन की प्रक्रिया के लिए कई सारे तंत्र होते हैं, जैसे श्वसन तंत्र, और क्या होता है आपका उत्सर्जन तंत्र होता है, आपका कंकाल तंत्र होता है। तो ये सब ना हमारे शरीर में अलग-अलग कामों को कंप्लीट करते हैं। इनके कुछ-कुछ वर्क्स होते हैं जो ये अपने आप में सिस्टम में बंधे होते हैं और यही सब क्या करता है, सिस्टम बनाता है। तो हमने अभी कौन सा देखा, डाइजेस्टिव सिस्टम, भोजन वाला सिस्टम जो भोजन के कार्य से संबंधित कार्यों को संपादित करता है। तो ये हो गया हमारा, अ, पाचन तंत्र। तो हमने इन सारी चीजों को समझा। अब देखिए मुख्य रूप से अगर हम बात करें तो जो पाचन तंत्र होता है ना, तो उसका एक बड़े भाग की बात करें तो ये दो भागों में होता है, फिर दो भागों में बहुत सारी चीजें शामिल होती है। तो सबसे पहले हम यहाँ देख लेते हैं, इसको आप, अ, समझने का प्रयास करेंगे। मानव पाचन तंत्र के दो प्रमुख भाग होते हैं। सबसे पहले होता है आपका आहार नाल। आप जो आहार नाल पढ़ रहे हो ना, अभी आपने देखा ना, यहाँ से लेके जो आपका पूरा निष्कासन की विधि होती है वो आहार नाल के अंतर्गत ही आती है। तो ये आहार नाल की विधि हो गई। दूसरा है संबंध पाचन ग्रंथियां, इनका भी बहुत ज्यादा क्या होता है, उपयोग होता है। इनके बिना भी हम किसी भी प्रोसेस को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं। समझेंगे, सबसे पहले हम आहार नाल की बात करते हैं, इसका क्या काम होता है। तो हमने देखा अभी कि आहार नाल में क्या आता है आपका, सबसे पहले मुख गुहा आता है। मुख गुहा में आपका जीभ होता है, तालु होता है, दंत होता है और ग्रसनी होता है। साथ ही आपका क्या होता है, दूसरा ग्रास नली भी इसमें शामिल होता है, आमाशय भी शामिल होता है और आंत भी। आंत में भी दो प्रकार के आंत होते हैं, एक तो छोटी आंत, दूसरा बड़ी आंत। तो ये सब क्या है आपका, ये सब आहार नाल कहलाता है। अब इसके बारे में कुछ पॉइंट्स भी देखेंगे। संबंध पाचन ग्रंथियां, तो ये भी क्या है, संबंध पाचन ग्रंथियां में क्या आएगा आपका, दो चीज आएगा, एक तो आपका लार ग्रंथि होगा और एक आपका यकृत होगा और अग्नाशय होगा। अगर ये सब नहीं होता तो क्या पाचन प्रक्रिया इतनी इजीली हो जाती? नहीं, नहीं हो पाती। तो ये सब ना बेसिक है, बहुत ज्यादा आपको डीप में नहीं जाना है क्योंकि सवाल बस आपका बेसिकली यहीं से बनेगा, वो बायोलॉजी का पोर्शन हो जाएगा, तो बहुत ज्यादा डीप में हम नहीं जाएंगे। सबसे पहले आहार नाल को समझते हैं, क्या होता है आहार नाल। तो आहार नाल की परिभाषा की हम बात करें तो ये आहार नाल मुख्य रूप से उस मार्ग के रूप में जाना जाता है जिसके माध्यम से भोजन हमारे शरीर में क्या करता है, प्रवेश करता है। और ये क्या होता है, देखिएगा, खोखला होता है। पाचन के बाद गुदा के माध्यम से ये बाहर निकलता है। आहार नाल लगभग 6 से 9 मीटर लंबी एक कुंडलित खोखली एवं पेशी, पेशी क्या होती है आपका, मस्कुलर नली है जिसका विस्तार मुख से लेकर गुदा तक होता है। ये देखिए, ये क्या है आपका, ये जो आप पूरा देख रहे हैं ना, ये आपका ही आहार नाल है। तो क्लियर हुआ कि आहार नाल में आपकी क्या-क्या चीजें शामिल है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कौन-कौन से पार्ट शामिल हैं आपके। तो आपका मुख गुहा जिसे हम ओरल कैविटी कहते हैं, ग्रसनी है आपका, ठीक है, जिसे फेरिंग्स कहते हैं, दूसरा है आपका ग्रास नली, दूसरा आपका ग्रसनी, तीसरा आपका ग्रास नली जिसे ईसोफेगस कहते हैं, फिर आपका अमाशय, स्टोमच, आंत, इंटेस्टाइन, आपका मलाशय, रेक्टम, गुदा, एनस। तो याद रखिएगा आपका ओरल कैविटी से लेकर एनस तक का जो पार्ट होता है बॉडी का वो आहार नाल में ही शामिल किया जाता है। ये एक बेसिक इंफॉर्मेशन है। इमेज के थ्रू भी आप देख सकते हैं, ये आपका टंग है, ये आपका ये माउथ है, ठीक है, ये पेरेंट्स है, और ये आपका इसोफेगस है, ये आपका ये वाला जो एरिया है ये स्टोमच है आपका, ठीक है, ये वाला एरिया जो आपको दिख रहा है ये पेंक्रियाज है, फिर छोटी आंत जिसे हम स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं, और ये आपका गुदा है जिसे हम एनस कहते हैं। इसी के थ्रू जो होता है आपकी वेस्टेज चीजें जो होती हैं, भोजन का जो वेस्ट पा-, पार्ट होता है वो इसके थ्रू बाहर निकलता है। और इसे मलाशय कहते हैं। मलाशय मतलब वो जो द्वार होता है जिसे हम रेक्टम कहते हैं। फिर लार्ज इंटेस्टाइन, ये वाला जो एरिया आपको दिख रहा है ना, ये आपका बड़ी आंत कहलाता है। तो ये सारी चीजें, ये लीवर है आपका, तो ये सारी चीजें किसमें शामिल होते हैं, तो ये आपके आहार नाल में शामिल किए जाते हैं। चलिए, तो हमने समझा, ये आपका बेसिक इंफॉर्मेशन है। और एक एक पर अगर पार्ट पर जाओगे तो पूरा बायोलॉजी का पोर्शन हो जाएगा और जहां से आपके सवाल नहीं बनते। अगर आप टीचिंग का दे रहे हैं एग्जाम और आप वर्ग तीन जो होता है ना, एक छोटा सा पेपर होता है आपका, तो यहाँ तक ही आते हैं, ईवीएस का पोर्शन यहीं से कवर होता है। अगर आप बहुत ज़्यादा एक एक करके चीज़ों को पढ़ते हैं तो वो आपका साइंस का पोर्शन हो जाएगा, बायोलॉजी का पोर्शन हो जाएगा। तो आज हमने समझा पाचन तंत्र, हमने समझा कि पाचन तंत्र में मुख्य रूप से दो चीज़ें होती हैं, एक तो आपका आहार नाल शामिल होता है और आपका सहायक ग्रंथियां होती हैं। तो हमने देखा कि जो आहार नाल है, आहार नाल में आपके मुख गुहा ओरल कैविटी से लेकर आपका एनस तक जितने भी भाग दिखते हैं वो आहार नाल में शामिल होते हैं। साथ ही हमने देखा सहायक जो आपकी ग्रंथियां थी उसमें आपका लार ग्रंथि, अग्नाशय और यकृत शामिल था। इन सभी के कार्य अलग-अलग होते हैं। तो हमने एक बेसिक रूप से समझा। आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे हम नए टॉपिक के साथ, रिवीजन करते रहें।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।